Good morning everybody. आज हम लोग इस वीडियो में Human Body के बारे में बात करेंगे। Here are 30 important questions related to human body. तो चलिए आज इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। इसमें आपको 30 डिफरेंट क्वेश्चंस दिए गए हैं ह्यूमन बॉडीज़ के बारे में, ठीक है। तो आप लोग इसको ध्यान से सुनेंगे। चलिए आइए देखते हैं। First question, number of bones, यानी एक मनुष्य के शरीर में कितनी हड्डियां होती है? 206, right. Next question, number of muscles, यानी एक मनुष्य के शरीर में कितनी मांसपेशियां होती है? It is 639, 639, right. Next, number of kidneys, यानी किडनीज कितने होते हैं? तो ये हो गया आपको 2। नंबर ऑफ मिल्क टीथ, यानी जब <coughs> I am sorry, जब एक बच्चे का जन्म होता है और उसके बाद जब उसके दूध के दांत होते हैं, मिल्क टीथ होती है, तो इनकी कुल संख्या कितनी होती है? Total, it is total twenty, ठीक है, यानी 20 दूध के दांत होते हैं। फिर वो धीरे-धीरे एक एक करके टूट जाते हैं और उसके जगह पर फिर परमानेंट टीथ आते हैं, ठीक। Next, number of ribs 24, 12 pairs, यानी कुल मिलाकर के ये 24 होते हैं 12 पेयर्स में, यानी 12 ईच साइड, 12 बाईं तरफ और 12 दाईं तरफ, right. Next, number of chambers in the heart, heart में कितने चैम्बर होते हैं? It is 4, 4 chamber से मिलकर के एक हार्ट बनता है, ठीक है। Next question, largest artery aorta, aorta, ठीक है, लार्जेस्ट आर्टरी को क्या कहते हैं? Aorta. Next, normal blood pressure in a human body, एक मनुष्य के शरीर में नॉर्मल ब्लड प्रेशर कितना होता है? 120 टू 80 या 80 टू 120, राइट। Next, pH of blood, blood का पीएच मान कितना होता है? 7.4, it is 7.4, right. Next, number of vertebrae in spine 33, vertebra का प्लूरल फॉर्म होता है वर्टिब्रे, ठीक है, तो वर्टिब्रा इसमें ई लगा देंगे तो इसका प्लूरल फॉर्म बन जाता है। तो एक स्पाइन में वर्टिब्रे की संख्या कितनी होती है? It is 33, right. Next, number of vertebrae in the neck, यानी एक गर्दन में, मनुष्य के गर्दन में कितने, अ, वर्टिब्रे होते हैं? तो ये हो गया आपको 7, राइट। नेक्स्ट, Number of bones in the middle ear, middle ear में कितने, कितनी हड्डियां होती है? इट इज सिक्स, छह हड्डियां होती है, right. Next, number bones in the face, number of bones in the face, यानी एक मनुष्य के फेस में हड्डियों की कुल संख्या कितनी होती है? फोर्टीन, ठीक है। Next, number of bones in skull, यानी मनुष्य के स्कल में, ये स्कल खोपड़ी, खोपड़ी में कितनी हड्डियां होती है? Twenty two, twenty two, right. Next, number of bones in chest, chest यानी कलेजे में, सीने में कितनी हड्डियां होती है? It is twenty five. Next, number of bones in arms, यानी मनुष्य के बाह में कितनी हड्डियां होती है? छः। Number of bones in each human ear, यानी एक मनुष्य के कान में, यानी एक तरफ, ठीक है, कितनी हड्डियां होती है? थ्री, थ्री एक कान में और फिर एक ईयर में थ्री और, यानी कुल मिलाकर के, अ, दोनों कान को मिलाकर के छह हड्डियां होती है। Next, number of muscles in human arm, मनुष्य के आर्म में कितनी मसल्स होती है, कितनी मांसपेशियां होती है? Seventy two, right. Next, number of pumps in heart, यानी हार्ट में कितने पंप्स की संख्या कितनी होती है? टू, ठीक है। Next, largest organ, largest organ in a human body, यानी मनुष्य के शरीर में जो लार्जेस्ट ऑर्गेन होती है उसे हम क्या कहते हैं? इट इज स्किन, यानी त्वचा, मनुष्य का खाल। Next, largest gland liver, largest gland को हम क्या कहते हैं? Liver. Next, smallest cell, smallest cell in a human body, it is a blood cell, blood cell, right. Next question, biggest cell in a human body, egg cell, और you can say it ovum. Egg cell को हम ओवम भी कहते हैं, right. Next, largest bone, largest bone in a human body, femur, it is a femur, we can also say it thigh bone, हम इसे थाई बोन भी कहते हैं, ठीक है। Next question, smallest bone in a human body, smallest bone in a human body, it is stapes, इसे हम स्टेप्स कहते हैं, that is found in a In the ear, ठीक है, ये कान में जो है हड्डी पाई जाती है। Next, first transplanted organ of a human body, यानी मनुष्य के शरीर का वैसा अंग जो सबसे पहली बार ट्रांसप्लांट किया गया था, ठीक है, इट इज़ हार्ट, यानी सबसे पहली बार हार्ट को ट्रांसप्लांट किया गया था, ठीक है। Next, average length of small intestine, यानी स्मॉल छोटी आंत, जिसको हम छोटी आंत भी कहते हैं हिंदी में, तो स्मॉल इंटेस्टाइन का जो एवरेज लेंथ है, ठीक है, औसत जो इसकी लंबाई है वो कितनी होती है, that is seven metre, seven metre, right. Next question, average length of large intestine, यानी बड़ी आंत जो होती है उसकी औसतन लंबाई कितनी होती है, it is 1.5 metre, 1.5 metre, right. Next, average weight of a newborn baby, यानी जब किसी नए बच्चे का जन्म होता है, जब, जब किसी नए शिशु का जन्म होता है तो उसकी औसतन, अ, जो माप है या वेट है, वजन है, वो कितना होता है, दैट इज 2.6 केजी, 2.6 केजी एक बच्चे का औसतन वजन होता है, ठीक है। Next, number of lungs in a human body, एक मनुष्य के शरीर में कितने फेफड़े होते हैं, यानी कितने लंग्स होते हैं, ठीक है, it is 2, 1 each side, यानी प्रत-, हर तरफ जो है एक बाईं तरफ और एक दाईं तरफ, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, आप लोग अगर इसका चाहते हैं स्क्रीनशॉट लेना तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए, आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं, और आपको जिस तरह के वीडियोस चाहे, चाहिए आप उसके लिए कमेंट सेक्शन में जा कर के मुझे कमेंट भी कह सक-, कर सकते हैं। और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों को, अपने रिलेटिव्स को शेयर करना ना भूलें। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then, thank you, God bless you and have a good day.